UTTAR PRADESH सरकार के कैबिनेट मंत्री Brajesh Pathak जी हमारे साथ बातचीत के लिए मौजूद हैं और अभी हनुमान सेतु दर्शन करने के लिए गए थे अपनी पत्नी के साथ और अब फिर पुनः घर वापस आए हैं। सर, क्या माहौल लग रहा है आपकी विधानसभा में, कैंट में? क्यों
देखिए, कैंट में देखिएगा, प्रचंड बहुमत के साथ भारतीय जनता पार्टी जीतेगी। सर्व समाज का आशीर्वाद मुझे मिल रहा है।
सर्व समाज का आशीर्वाद की बात कर रहे हैं, लेकिन अभी चुनाव जो चल रहा है, आज अवध क्षेत्र का चुनाव बेहद महत्वपूर्ण है, इसको किस तरह से देख रहे हैं?
देखिए, अब अवध क्षेत्र में भारतीय जनता पार्टी पहले से मजबूत होकर के सामने आई है।
भारतीय
लोग कानून व्यवस्था को पसंद कर रहे हैं। लोगों का मानना है कि बीजेपी ही कानून का राज स्थापित कर सकती है और लॉ एंड ऑर्डर के साथ साथ हमने डेवलपमेंट के मोर्चे पर बेहतर काम किया है। हमने सर्व समाज को मजबूत किया है और जो आम आदमी है, जो गरीब आदमी, जो वंचित आदमी था, उसको जीवन जीने लायक हर स्तर को हमने ऊंचा बढ़ाने, बढ़ाने का काम किया है।
समाजवादी पार्टी के लोग तो कह रहे हैं कि हम लोगों ने शतक मार दिया है, डेढ़ सौ।
देखिए, समाजवादी पार्टी पूरी तरह से साफ हो जाएगी। वो सत्रह में भी साफ हुए, उन्नीस में भी साफ हुए, इस बार भी साफ हो जाए। उनके गठबंधन को लोगों ने ठगबंधन करार दिया है और देखिएगा दस मार्च के बाद फिर वही युद्ध शुरू होगा आपस में। जिस प्रकार से गठबंधन कभी सफल सपा के नहीं हुए, भी इस बार भी सफल नहीं होंगे।
सर, कानून व्यवस्था को लेकर बड़े सवाल खड़े कर किए जा रहे थे और कहा जा रहा था कि इस सरकार में कानून व्यवस्था ज़्यादा विफल रही है बनिस्बत सपा के। अखिलेश यादव हमेशा कहते हैं,
दरअसल समाजवादी पार्टी को आप जानते हैं कि वो आरोप लगा करके लोगों को ध्यान भटकाना चाहती है, जबकि उनके डीएनए में गुंडई, माफियागर्दी, लूट खसोट, रेप जैसे गंभीर लोगों के साथ उन्होंने काम किया है और जो सूची आई उनकी प्रत्याशियों की, उस सूची में भरमार है। तो UTTAR PRADESH के लोग जानते हैं कि सपा आएगी तो गुंडों की सरकार आएगी और इसीलिए भारतीय जनता पार्टी की सरकार को बनाने जा रहे हैं वो लोग।
मुख्यमंत्री का नाम बाबा बुलडोजर रख दिए।
दरअसल वो जानते हैं कि उनके जवान में कोई लगाम तो है नहीं, कुछ भी कह सकते हैं, लेकिन भारतीय जनता पार्टी की सरकार कानून का राज स्थापित करने के लिए कृत संकल्प है और यूपी में कानून का राज कायम होकर रहेगा।
तो अब जो आने वाला समय है उसमें और दृढ़ संकल्पित होकर काम करेंगे।
देखिए, और भी हम कानून को कड़ा करेंगे, अपराधियों पर कार्रवाई जारी रहेगी और किसी भी कीमत पर हम UTTAR PRADESH को डिस्टर्ब होने नहीं देंगे। UTTAR PRADESH जनता भारतीय जनता पार्टी के साथ खड़ी है।
अब कैंट का विकास होगा सर इस बार।
हाँ, कैंट का बेहतर चतुर्मुखी विकास करेंगे और नागरिक सुविधाओं को बढ़ाएंगे।
बातचीत के लिए शुक्रिया। आप सुन रहे थे Brajesh Pathak जी को, कानून मंत्री हैं UTTAR PRADESH सरकार में, और अभी सबसे पहले वो घर से निकलकर हनुमान सेतु गए, वहां पे उन्होंने हनुमान जी के दर्शन किए और अब अपने घर पर पुनः वापस आए हैं। इसके बाद उनका क्षेत्र में दौरा शुरू होगा, मतदान स्थलों पर जाएंगे और कैंट के लोगों से जो है वो मुलाकात भी करेंगे। कैमरामैन शिवम के साथ सीमा नकवी, Bharat Samachar, लखनऊ।